सो बोलते हैं कि मा और उसके बच्चे का बॉंड सबसे पावरफुल बॉंड होता है बट अगर मा और बेटी की स्टोरी में मा ही रियल विलन होतो सो आज मैं ऐसी ही एक रिसेंट में रिलीज हुई मूवी के बारे में बात करने वाला हूँ इसका नेम है रन ये हॉरर एंड थ्रेलर की कैटेगरी में आती है और इसकी रेटिंग्स कुछ इस तरह है मूवी काफी सस्पेंसफुल है कि एक मा अपनी डिसेबल बेटी के लिए कुछ भी कर सकती है ऐसा हम वीवर्स को लगता है स्टार्ट में बट एंड में एक तगड़ा ट्विस्ट आता है और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना तो लेट्स स्टार्ट इव ओक्त्रों और यू अल जस्ट हैव तो सिट डाउन, कीप काम और लिसेन तो मी सो मूवी स्टार्ट होती है और हम वीवर्स को पांच बिमारियों के बारे में दिखाते हैं अरित्मिया, हेमोग्रोमोटोसिस, एस्थमा, डायबेटीस, एन पेरलिसिस और एक लेडि को दिखाते हैं जिसका नेम होता है डियान और ऐसा दिखाते हैं कि इसकी एक न्यूबॉर्ण बेटी होई होती है बट सीन देखे कुछ गड़बर लग रहा होता है और यहां से सीन चेंज होके कुछ सालों बाद का दिखाते हैं जिसमें अब डियान की बेटी बड़ी हो गई होती है इसका नेम होता है चलोई और यह हाइ स्कूल में होती है बट यह एक नॉर्मल परसन की अई वहार दर्वी की और दर्चोल में पड़ने नहीं होती और इसका ड्रेम होता है कि एक इनवर्सिटी में जाके मेडिकल की पड़ाई continue करे और Deanne भी Chloe की अच्छे से care करती है right time पे इसको medicines देती है और इसकी सारी need पूरी करती है बट सिर्फ गर के अंदर वाली और एक दिन Deanne जब market से shopping करके आती है तो Chloe shopping bag से chocolates चुराने लगती है और इसको अपने medicines के new packets देखते हैं बट उसमें Deanne यानि इसकी mom का name लिखा होता है इसका मतलब की medicines Deanne के लिए होती है बट वो Chloe को दवाईये देती है और जब Chloe ये बाट Deanne से पूछती है तो उसका कहना था कि जिस name से receipt होती है वही name वो लोग medicines में लिख देते हैं इसलिए मेरा name उसमें है लेकिन Chloe के मन में doubt आ जाता है और ये और चान बीनिया करने लगती है घर में जितने इससे possible थी तो इसे एक जगा पर और proof मिलता है कि इसकी mom इसको जानबूज के अपने name की medicine दे रही थी और फिए Chloe रात में try करती है कि गूगल का use करके पता लगाए कि ये medicine किस चीज के लिए है इसको इस medicine का name पता था जो इसकी mom इसको दे रही थी इसकी mom ने इसका name बताया था trigoxin और यहाँ पता चलता है कि Deanne Chloe को internet भी use नहीं करने देती इवेन उसके पास खुद का phone भी नहीं होता well कुछ तो गड़बढ़ देया और search करने के बाद system error दे रहता है कि internet availability नहीं है इनका wifi work नहीं कर रहा और background में viewers को अंधेरे में दिखाते हैं कि Deanne बैठी होती है मतलब इसी ने wifi के साथ कुछ गडबढ़ करी है तभी वो work नहीं कर रहा और next day Deanne ऐसे behave करती है कि रात में उसने कुछ देखा ही नहीं था और customer service से wifi ठीक करने के लिए बोलने लगती है और फिर Chloe को कोई option नजर नहीं आता तो वो मौका देखके phone से कोई random number dial कर देती है और other side में एक लड़का होता है तो यह उससे help मांगती है और वो भी काफी नखरे दिखाने के बाद इसकी help करने के लिए ready हो जाता है और Chloe उससे बोलती है कि अपना browser open करके एक medicine trigoxin के बारे में सर्च करो और वो सर्च करके इसे बताता है कि यह दवाई heart patient के लिए होती है मतलब यह दवाई एकदम सही दी Chloe के लिए बट तभी Chloe उससे इमेलियस में जाके पिल्स के color के बारे में पूछती है तो Google बाबा के हिसाब से trigoxin medicine एक छोटी red color के पिल होती है लेकिन Chloe की medicine का color और shape दोनों अलग होती है मतलब इसकी mom ने इससे जूट बोला था medicine की name को लेकर और एकिसी और चीज की medicine होती है अब Chloe को पूरा शक हो जाता है कि उसकी mom इसके साथ कुछ गलत कर रही है तो ये रात में दवाईयां खाना छोड़ देती है और एक और plan मनाती है and next day अपनी mom के साथ में movie देखने चलने के लिए बोलती है सो इसकी mom ready हो जाती है और Chloe अपने साथ वो pills भी ले जाती है और movie के बीच से चुपके से निकल के Chloe cinema hall के बाहर एक medical shop जाती है जहां से इसकी mom इसकी दवाईयां लाती थी और Chloe डॉक्टर को अपनी दवाईयां दिखाती है और पूस्तिये कि ये दवाईयां किस लिए होती है और उस डॉक्टर का कहना था कि ये दवाईयां इनसानों के लिए नहीं है डॉक्स के लिए हैं और अगर इनसान इस दवाईय को खा लेगा तो उसके पैर पैरलाइस हो जाएंगे जो कि Chloe के होते हैं क्योंकि इसकी mom छोटे से इसको ये ही डॉक्स की दवाई खिला रही होती है और थभी D.N. यहां आ जाती है और सब को यहां से भगा के Chloe को इंजेक्शन लगा के बेहोस कर देती है और D.N. जब बातरूम में नहा रही थी तब इसके बैक में एक सिंबल बना होता है जिससे आप सब वाकिफ होंगे और Chloe जब होस में आके उठती है तो यह अपने रूम में होती है और एक्चुली रूम में बन्द होती है और इसकी mom यानि D.N. बहुत सोच विचार के बाद Chloe के लिए एक दवाई लेने गई होती है जिससे Chloe का नर्वस सिस्टम वीक हो जाएगा और यह सब भूल जाएगी जो इसके साथ भी हुआ और Chloe जो की बताया था काफी होशियार होती है यह बहुत मुस्किलों के बाद अपने रूम से निकल के घर से बाहर निकलने का रास्ता ढून लेती है और रास्ता में से एक वैन मिलती है जो की Chloe के घर समान डिलेवर करने आया करती थी और उसके इंदर एक आदमी होता है और Chloe उससे हल्प मांगती है और वो आदमी भी Chloe और उसकी मॉम को जानता था और Chloe उसको सब बता देती है कि उसकी मॉम इसे मारने का ट्राई कर रही है बट तभी वहां कार से इसकी मॉम भी हा जाती है और वो इन दोनों को देख लेती है और वो आदमी डियाएन को मना कर देता है Chloe के पास जाने से और डियाएन बहुत रोती है कि उसको अपनी बेटी से मिलने दो बट Chloe के कहने पर ये दोनों पुलिस के अपास जाने के लिए रेडी होने लगते है लेकिन डियाएन पीछे से आके उस आदमी को इंजेक्ट कर देती है और वो बेहोश हो जाता है और Chloe को भी बेहोश करके ये एक जगा ले आती है और Chloe को इस जगा सारे रास पता चल जाते हैं अपनी मॉम के एक्चली में मूवी के स्टार्ट में जो एक छोटी सी क्लिप दिखाई गई थी कि डियाएन की एक बेटी होती है बट उसकी बेटी वही पर दो गंटे में मर जाती है उस ननी सी जान को देखके ही पता चल रहा था कि वो हेल्दी नहीं है तो सवाल आता है कि एक क्लोई कौन है सो जब डियाएन की बेटी मर जाती है तो ये काफी डिप्रेस हो जाती है और विसली ये माब बनी ही थी और इसके साथ ऐसा हो गया बट फिर ये वही हॉस्पिटल से किसी की बेटी को चुरा लेती है और उसको अपनी बेटी की तरह पालती है तो ये क्लोई वही लड़की होती है एक पेपर कटिंग में क्लोई को अपने रियल पैरेंट्स दिख जाते है और क्लोई को कभी कोई बिमारी नहीं थी ये पूरी तरह से हेल्दी चाइड थी बट डियाई ने जानबूच के इसको बिमार किया इसको डिसेबल चाइड बनाया और इसको हमेशा आइसोलेशन में रखा ताकि ओविसली क्लोई कभी सच ना जान सके बट क्लोई होश्यार थी वो लास्ट में सारे तुरुथ सैड तुरुथ जान गई और अब डियाईन यहां आती है और इतना सब करने के बाद भी सेंटिमेंटल होके क्लोई से बोलने लगती है कि बेटी मैंने जो भी किया तो हार खातिर किया वो अउंटी बट क्लोई अब सब समझ चुकी होती है कि डियाईन ने यह सब अपनी सल्फिशनेस के लिए किया क्योंकि इसको मा बनने का भूछ सवार था और क्लोई अब कभी भी डियाईन को माफ नहीं करेगी और इसी वज़े से डियाईन वही दवाई लाने लगती है जिससे क्लोई इससब भूल जाएगी और यह दोनों एकदम न्यू लाइफ इस्टार्ट करेंगे बट इससे पहले डियाईन क्लोई को इंजेक्शन लगा पाती यह कमरे में घुश जाती है और डियाईन के सामने ही क्वाईजन पी के सुसाइड करने का ट्राई करती है बट लगिली या अनलगिली यह बच जाती है और हॉस्पिटल में होती है इसकी मॉम भी बहार होती है और यह पूरी तरह से परलाइस हो जाती है बोल भी नहीं पा रही होती डियाईन ने इसे ऐसे ड्रक्स दी होंगे हॉस्पिटल लाने से पहले और क्लोई वहां की नर्स से बताने का ट्राई करती है किसकी मॉम इन सब के पीछे है बट तब तक एक इमेर्जनसी आ जाती है और नर्स वहां चली जाती है और तब ही डियाईन रूम में आके क्लोई को बेट से उठाने लगती है और वहां से वीलचेर में बठा के अपने साथ ले जाने लगती है और क्लोई विचारी कुछ नहीं कर पारी होती लेकिन नर्स वापस रूम में आती है और समझ जाती है कि कुछ कड़बड है सो वो साइरन्स बजवा देती है और डियाईन के पास गन भी होती है मतलब ये क्लोई के लिए किसी को मारने के लिए भी रेडी है और क्लोई की अब हालत सही होने लगती है ड्रक्स का असर कम होने लगता है और इसके हाथ पर काम करने लगते हैं और ये बोलने भी लगती है बट फिर यहां गार्ट्स आ जाते हैं और डियान के शोल्डर में शूट कर देते हैं और ये नीचे गिर जाती है और यहां से scene change होता है साथ साल बात का और एक prison type institution दिखाते हैं और यहां Chloe आती है और Chloe अब काफी बड़ी हो गई होती है और ये एक metal detector machine से बिना किसी की help की अपने पैर पे खड़े होके निकल जाती है मतलब काफी improve हो गई होती है ये और यहां के guards की बातों से ऐसा लग रहा होता है कि यह यहां अक्सर आया करती है और फिर ये अपनी non-birth mom से मिलती है डियान से इसकी हालत clearly बहुत खराब लग रही होती है और Chloe इसको अपनी life के बारे में बताती है कि इसकी marriage हो चुकी है और इसका एक बेटा है और ये अपने real biological parents के साथ है और फिर ये डियान से goodbye बोलती है बट फिर अपने मूँ से medicines का एक packet निकालती है और डियान से बोलती है Love you mom, now open wide और movie यहां खतम हो जाती है So question arises कि last में क्या हुआ तो उस hospital वाले incident के बाद डियान को एक institution में रख दिया गया था और Chloe अपनी life में move on हुई और जो इसका dream था कि university में जाके इसको medical line में जाना था वो इसने पूरा किया और अपनी एक छोटी से family भी बनाई बट यह पूरी तरह से life में move on नहीं हो पाई थी इसलिए यह बार-बार अपनी mom डियान से मिलने आती है institution में और इनसे बात करती है जैसा कि डियान ने बोला था एक जगा Chloe से कि I need you and you need me too बट Chloe वहाँ इसलिए नहीं आती कि उसके लिए डियान को लेकर कोई feelings है यह अपना past कभी नहीं बूल सकती कि इसके साथ क्या हुआ यह एक normal kid होकर भी normal life नहीं जीपाई और इसलिए हर बार अपने मूँ में छुपा के pills लेके आती है और यह वही pills होती है जो डियान हमेसा Chloe को दिया करती थी इसलिए Chloe भी वही pills डियान को देती है ताकि इसको भी पता चले कि Chloe कैसे रहती थी उसने अपने पूरी life कैसे बिताई और मतलब अब डियान भी पूरी तड़ा पैरलाइज होती है ड्रक्स की वजह से और ऐसे ही लाइफ बिताएगी भी जब तक क्लोई की मरजी होगी और मुवी में एक जगा वो डीमन सिंबल दिखाया था डियान के बैक में उसका रियल मीनिंग मुवी में कहीं नहीं दिखाया गया तो मतलब हम सिर्फ गैस कर सकते हैं कि डियान का कुछ डार्क पास्ट होगा कोई कल्ट वाला सीन और शायद इसी वजह से इसकी न्यूबॉर्ण बेटी मर गई थी और इसकी सोच भी इसी वजह से ऐसी हो गई थी कि अपनी हल्दी बेटी को एक डिसेबल चाइल्ड बना के रखना इस वीडियो के लिए इतना ही और ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना से यू इन नेक्स वीडियो रफता के लिए स्टे तुने और बबाए